गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। R2Defence Academy में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से mp police exam 2022 का जो चल रहा है, ये रिक्रूटमेंट 2020 की है और इसका कटऑफ कितना जाने वाला है, काफ़ी लोगों को डाउट है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ कि कितना सेव स्कोर आपका जो है कि जाने वाला है। You are category, O B C and S C S T सभी कैटेगरी, फीमेल कैटेगरी का भी कटऑफ बताने वाला हूँ कि कितना जो है कि सेव स्कोर रहने वाला है। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यदि आपका, यदि आपका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है तो pariksha apps पर बेस्ट ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चल रहा है इस समय। यदि आपको 50% छूट चाहिए तो आर फिफ्टी का यूज करेंगे, यूज कोड है आर फिफ्टी। यदि इसका यूज करेंगे तो आपको जो है कि 50% जो है कि ऑफ हो जाएगा, 50% छूट मिलेगा। यदि प्राइस दिया होगा 300 तो यदि आर फिफ्टी का यूज करेंगे तो आपको 150 में ही ये टेस्ट मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pariksha apps का लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए और इंस्टॉल कीजिए और टेस्ट लगाइए। टेस्ट लगाने से बहुत सारे फायदे हैं, आपकी स्पी-, स्पीड मेंटेन होता है, टाइम मैनेजमेंट होता है, बहुत सारे फायदे हैं। अब चलते हैं टॉपिक पे। देखिए आपका फाइनल आंसर की कब आएगा, इस पर हम विशेषकर बात करने वाले हैं। सॉरी, उससे पहले आंसर की कब आएगी इस पर बात करने वाले हैं और फाइनल आंसर की कब आएगी इस पर बात करने वाले हैं। रिजल्ट, काफ़ी लोगों का काफ़ी डाउट है कि आंसर की पहले आएगी या रिजल्ट, तो मैं ए-, एक एक करके सभी डाउट को क्लियर करने वाला हूं। तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए सबसे पहले मैं कटअप की बात करन-, करने वाला हूँ। देखिए इससे पहले जो यू आर कैटेगरी की जो फाइनल कटअप गई थी 72 से 77 के बीच में जो है कि फिजिकल एंड फाइनल, फिजिकल के लिए एक कटअप बनता है तो 72 के करीबन बना था यू आर कैटेगरी के लिए और 77 तक जाकर जो है कि फाइनल हो गया था। तो इस बार भी देखिए वैकेंसी देखिए कम है, 6000, पहले 4000 थी, 2000 और भी बढ़ा दिया गया है, 6000 हो गया है, ठीक है। तो 6000 वैकेंसी हो चुकी है और इससे पहले जो वैकेंसी आपकी आई थी प्रीवियस ईयर्स में तो 14000 वैकेंसी थी। तो देखिए इस बार कटअप क्या रहने वाला है, तो यू आर कैटेगरी की बात करूँ तो 75 से 80 के बीच में आपका जो है कि 75 ये फिजिकल के लिए और जो है कि 80 जो है कि और 70 से 80 के बीच में होगा भी ना आपका, तो सेव स्कोर मानिएगा, ऐसा नहीं कि एक्यूरेट 75 ही आएगा। मैं एक जो है कि एनालिसिस करके मैं आपको बता रहा हूँ कि 75 से 80 के बीच में यदि आपका आ रहा है तो आप जो है कि फाइनल तक भी पहुँच सकते हैं, क्योंकि वैकेंसी कम है। ये ध्यान दीजिएगा कि वैकेंसी जो है कि 6000 ही है, इसलिए जो है कि काफ़ी जो है कि ज़्यादा नंबर आएगा तभी जो है कि चांस बन सकता है वर्दी पहनने का। अब ओबीसी की बात करूँ तो पचहत्तर, 70 से 75 के बीच में आपका होगा, तो ये फिजिकल एंड फाइनल के लिए भी बात कर सकते हैं कि आपका हो जाएगा। फिर इसके बाद S C S T category की बात करूँ तो साठ, पैंसठ, पैंसठ से 70 के बीच में आपका होगा, तो एक बार चांस बनता है कि आपका भी हो जाए। फिर इसके बाद फीमेल कैटेगरी, आल कैटेगरी की बात करूँ तो देखिए आल कैटेगरी यदि आपका साठ, पैंसठ से 70 के बीच में आ रहा है, S C S T category मान लीजिए या फीमेल कैटेगरी मान लीजिए, ये दोनों का ही एक ही बराबर आपका जो कि कटअप बनेगा। बस लड़ाई होती है यू आर कैटेगरी और जो है कि ओ बी सी कैटेगरी में, ठीक है। तो आपका ध्यान दीजिएगा, जितना भी नंबर आएगा आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अब मैं बताने जा रहा हूँ आंसर की कब आएगी। देखिए 17 फरवरी 2022 ये लास्ट डेट है और ये 2020 की वैकेंसी है। जितना जल्दी देखिए दबाव पड़ रहा है कि ये दो हज़ार बीस की वैकेंसी है, जल्द से जल्द इसको क्लियर किया जाए। तो देखिए दस फरवरी, सत्रह फरवरी तक आपका फाइनल मुझे देखिए पता चला है स्टूडेंट के द्वारा ही कि सत्रह फरवरी तक आपका जो है कि एग्जाम चलने वाला है। तो देखिए सत्रह फरवरी तक यदि आपका एग्जाम खत्म हो जाता है तो कुछ दिन के बाद जो है कि मार्च मार्च के सेकेंड वीक, सॉरी मार्च के फर्स्ट वीक, मार्च के फर्स्ट वीक, फर्स्ट वीक में आपका जो है कि आंसर किया जाएगा और जो है कि मार्च आपका जाते जाते इसका जो है कि फाइनल आंसर की रिलीज कर दिया जाएगा। ये मैं अपने दिमाग से बता रहा हूँ, अपने एनालिसिस के तरफ से बता रहा हूँ कि ये जो है कि 2020 की वैकेंसी है, जितना से जितना जल्दी हो सके इसको क्लियर किया जा सके, ये दबाव पड़ रहा है, ठीक है, पीबी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पर कि इसको जल्द से जल्द क्लियर किया जाए। तो मार्च तक आपका जाते जाते 2022 आपका फाइनल आंसर किया जाएगा और अप्रैल को, अप्रैल महीने जाते जाते आपका जो है कि रिजल्ट सेकेंड वीक, अप्रैल का जो है कि सेकेंड वीक तक आपका जाते जाते रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा और मार्च अप्रैल में आपका जो है कि फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड भी आ जाएगा। इसके बाद जो भी हो, एक महीने बाद या दो महीने बाद मेट सॉरी फिजिकल होगा। फिजिकल के बाद जो है कि आपकी देखिए न्यू वैकेंसी भी आ सकती है, ठीक है, दो दो साल पर तो अप्रोक्सीमेटली बात करूँ, लगभग बात करूँ तो आपका जो है कि अप्रैल तक जाते जाते आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और जो है कि मई में आपका जो है कि फिजिकल लिया जा सकता है और जून जुलाई में आपका जो है कि मेडिकल एंड अदर चीज़ें कराया जा सकता है। फाइनल इस सिक्स मंथ के अंदर जो है कि सिक्स मंथ के अंदर आपका जो है कि कंप्लीट करा लिया जाएगा और ज्वाइनिंग भी करा लिया जाएगा आपका जो है कि इतना डाउट सभी लोगों को था कि कब आंसर की आएगी, तो एंड देखिए आएगी तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा, ठीक है। तो चैनल से जुड़े रहिए, हमेशा हमेशा अपडेट पाते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि न्यू वैकेंसी कब आने वाली है, थोड़ा एनालिसिस करके मैं आपको जल्द ही बताने वाला हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।